आजम चेप्टर वन जोगरिटी कंटेंप्री बुक इंडिया की जो है इसमें चेप्टर वन इंडिया साइज और लोकीशन नेबरिंग कंट्रीज अफ इंडिया के बारे में जानेंगे तो ये वरक्षीट नमबर 33 है तो ये क्लास 9 की है और 25 सेप्टेंबर की है तो कुछ में पॉइंट से अज के समय में अमारी कंट्री में 28 इस्टेट है और 8 यूनियन टैर्टीज है जैसा कि हमने जाना तो हम ये सब जानते हैं इंडिया अपनी बाउंडी नौर्थ वेस्ट हिस्से में यानि नौर्थ में और वेस्ट तरफ में अफगानिस्थार और पाकिस्तान से शेयर करता है चाइना नेपाल और बुटान से वो नौर्थ में शेयर करता है और में अनमार और बांगला कि narrow sea path है पाल की state जिसे का जाता है यह देख सकते हैं यह जो है यह इंडिया और श्री लंका के बीच में ऐसी तरह से Bay of Myanmar इंडिया और Myanmar के बीच में है अब माल दीव इस present at the south माल दीव लक्षिद वीप आइलेंड के south में present है तो state is a narrow piece of land अब यह state क्या होता है यह एक narrow piece होता है land का जो कि two larger seas को connect करता है अब आंगे बता रखाए Bay is a part of sea water Bay एक part of sea water का which is surrounded by land जो कि land से surround होता है three sides दे example Bay of Bengal, Gulf way of Kuch इस तरह से तो यह हम देख सकते हैं question with the help of map, map से बताए the name of neighboring countries which are land locked जिनके land locked है Nepal, Afghanistan, China, Bhutan और Pakistan तो अब second which are the two neighboring countries island of India and where are they located Maldiv and Sri Lanka जोनों located Indian ocean यानि south में अब with the help of map map के according आपको नाल लिखने state की tropic of cancer से जो पास होते है the tropic of cancer पास है जो आर्ट इस्टेट से कॉच और बेयों खंबत तो आप इस तरह से वक्षीट करेंगे अब मिलेंगे नेक्स वक्षीट के साथ तब तक के लिए बाएं